हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रोज़ chehre pe ki Jane वाली 10 गलतियों के बारे में। वैसे तो हम अपने चेहरे को लेकर के काफ़ी अलर्ट रहते हैं, जागरूक रहते हैं, लेकिन जाने अनजाने में ऐसी कई galtiyan हम कर देते हैं जो हमारी स्किन को पूरी तरह से बर्बाद कर देती है। तो आज इस वीडियो में उन्हीं 10 गलतियों के बारे में बात करेंगे। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। नंबर एक, चेहरे को अत्यधिक गर्म पानी या ठंडे पानी से धोना। यदि आप अपने फेस को अत्यधिक गर्म पानी या ठंडे पानी से धोते हैं, इसे आज से ही धोना बंद कर दें, क्योंकि अत्यधिक गर्म या ठंडा पानी फेस को पूरी तरह से damage करती है। अगर आप अत्यधिक गर्म पानी से धोते हैं तो आपके स्किन पे जितने भी नेचुरल ऑयल है वो स्किन से पूरी तरह से सुखा देता है। इसके साथ आप अत्यधिक ठंडे पानी का यूज करते हैं तो ये भी आपकी स्किन के लिए काफ़ी हानिकारक है। जो भी हमारे स्किन पे ऑयल बैलेंस होता है ये इसे पूरी तरह से इम्बैलेंस कर देता है, जो हमारे फेस के लिए ठीक नहीं है। तो आप भी अपने स्किन को नॉर्मल पानी से धोएं और इसकी केयर करें। नंबर दो, फेस पे साबुन का इस्तेमाल करना। अगर आप भी सोचते हैं कि साबुन की क्लीनिंग ज़्यादा अच्छी होती है तो इसे आज से ही धोना बंद कर दे, क्योंकि साबुन हमारे स्किन को रफ बनाता है और इसके साथ साथ damage भी करता है। अगर आपका स्किन ड्राई है तो साबुन इसे और भी ड्राई कर सकता है। साथ ही अगर आपका स्किन ऑयली है तो आपके स्किन पे जितने भी नेचुरल ऑयल है उसे ये पूरी तरह से इम्बैलेंस कर देता है। तो साबुन की जगह में आप एक जेंटल क्लींजर face wash का इस्तेमाल करें और इससे ही अपने चेहरे को धोएं। नंबर तीन, चेहरे को रगड़ना। अगर आप भी चेहरे को ज़ोर से रगड़ रगड़ के पोंछते हैं या उसे सुखाते हैं तो ये आपकी एक बहुत बड़ी गलती है जो स्किन सेल्स को damage करता है, साथ ही हमारे स्किन टिश्यू को पूरी तरह से नष्ट कर देता है। ये आदत धीरे-धीरे आपके चेहरे को काफ़ी रफ बना देता है और साथ ही काफ़ी हार्ड बना देता है। अगर आप अपने चेहरे को सुंदर और मुलायम रखना चाहते हैं तो इसे रगड़ने के बजाय आप उसे डैब डैब करके टॉवल से पोंछें। नंबर चार, मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल ना करना। कई बार ऐसा होता है ड्राई स्किन वाले तो मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल कर लेते हैं, लेकिन जिनकी स्किन ऑयली है वो मॉइस्चराइज़र के इस्तेमाल से डरते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि उनके फेस पे तो वैसे ही ऑयल आ रहा है और इसमें मॉइस्चराइज़र लगा लेंगे तो उनका फेस अत्यधिक ऑयली ना हो जाए। लेकिन ये एक गलत धारणा है, क्योंकि हमारे फेस पे बैलेंस करने के लिए मॉइस्चराइज़र की आवश्यकता ज़रूर होती है। चाहे आपका फेस ऑयली हो, आप मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल करें, जिससे आपके स्किन पे ऑयल बैलेंस होगा। साथ ही आपकी स्किन पे जो एक्स्ट्रा ऑयल प्रोडक्शन होता है ये इसे भी कम करता है।
तो ऑल स्किन टाइप वाले मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल करना ना भूलें। नंबर पाँच, सनस्क्रीन ना लगाना। अगर आप भी अपने स्किन पे सनस्क्रीन नहीं लगाते हैं तो ये आपके चेहरे के लिए एक बहुत बड़ी गलती है। दिन के समय में चाहे आप धूप में जा रहे हो या घर पे हो, आप सनस्क्रीन का प्रयोग ज़रूर करें, क्योंकि ये हमारे स्किन को धूप की हानिकारक किरणों से बचाता है। धूप की हानिकारक किरणें हमारे स्किन की ऊपरी सतह ही नहीं बल्कि स्किन के अंदर के सतह को डैमेज कर देता है। तो आप इनसे बचने के लिए सनस्क्रीन का प्रयोग करें और अपने स्किन को धूप से होने वाली परेशानी से बचाएं। साथ ही साथ आपके स्किन पे जो छाइयाँ होती हैं उन्हें सनस्क्रीन बचाने में मदद करता है। नंबर छः, अत्यधिक face wash करना। अगर आप अपने चेहरे को ज़रूरत से ज़्यादा वॉश करते हैं, वैसे तो चेहरे को धोना अच्छा है, लेकिन आप दिन में सिर्फ दो बार face wash का यूज कर सकते हैं, एक सुबह के समय और एक रात के समय। इसके अलावा आप कई बार अगर आप face wash का यूज करते हैं अपने चेहरे की सफाई के लिए तो ये बिल्कुल गलत है। आप चेहरे को दो बार ही face wash का यूज करें ताकि जो आपके स्किन पे नेचुरल ऑयल है वो बैलेंस रहे। इसके अलावा आप अपने चेहरे को पानी से कई बार धो सकते हैं, लेकिन face wash का इस्तेमाल आप दो बार ही करें, अन्यथा ये आपके स्किन को पूरी तरह से ड्राई कर देगी। नंबर सात, रात को बिना face wash किए सोना। रात को बिना चेहरा धोए हुए सो जाना। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो रात को बिना चेहरा धोए हुए सोते हैं तो आज से ही ये गलती करना बंद कर दे, क्योंकि हमारे स्किन को दिन में हम चाहे जितनी भी केयर कर लें, लेकिन रात के समय अगर हम चेहरे को बिना धोए सो जाते हैं तो ये हमारे स्किन टिश्यू के लिए बिल्कुल ख़राब है। हमारे स्किन पे दिन के समय आने वाली जितनी भी गंदगी है, पॉल्यूशन है या डर्ट्स है, वो स्किन के ऊपरी लेयर पे ही जमा होता है। अगर हम चेहरे को धो लेते हैं तो ये सतह हमारे चेहरे से पूरी तरह से निकल जाती है और हमारे चेहरे के सेल को फिर से ठीक करने में मदद करता है। साथ ही जितने भी सेल्स डैमेज हो गए हैं ठीक करने में और रिपेयर करने में मदद करता है। नंबर आठ, स्किन केयर ना करना। अगर आप भी उनमें से हैं जो अपना स्किन केयर नहीं करते हैं तो आज से ही आप अपने स्किन की देखभाल करना शुरू कर दें। स्किन केयर यानी आप चेहरे को face wash करना है, उसके बाद उसमें टोनर लगाना है और फिर मॉइस्चराइज़र लगाना है। ये आपको दिन में दो बार करना होगा, एक बार सुबह और दूसरी बार शाम में। अगर आप रोज़ अपने चेहरे को क्लीन करते हैं, स्किन केयर करते हैं तो इसका रिज़ल्ट भी काफ़ी अच्छा रहता है। आपकी स्किन पे जितनी भी परेशानी है वो धीरे-धीरे ख़त्म होने लगती है। साथ-साथ ये आपको ग्लोइंग स्किन देने में काफ़ी मदद करता है। नंबर नौ, फेस क्लीनिंग।
फेस क्लीनिंग का मतलब सिर्फ face wash से चेहरे को धोना नहीं है, बल्कि हमारे स्किन के पोर्स में जितनी भी गंदगी जमा है, डर्ट्स जमा है, उसे स्किन के ऊपरी लेयर पे ही नहीं बल्कि स्किन के अंदर के लेयर से भी साफ़ करना होता है, जिसमें से आप फेस मास्क का यूज कर सकते हैं, अपने चेहरे पे स्टीम दे सकते हैं। इसके अलावा आप स्क्रबिंग करके भी चेहरे की डीप क्लीनिंग कर सकते हैं, जो आपके स्किन को हर तरह का प्रोटेक्शन देता है और साथ-साथ आपके स्किन पे होने वाली समस्याओं को भी दूर करता है। नंबर दस, अत्यधिक केमिकल प्रोडक्ट का यूज करना। अगर आप भी अपने चेहरे पर अत्यधिक केमिकल वाले प्रोडक्ट का यूज करते हैं तो इसे आज से ही बंद कर दें, क्योंकि अत्यधिक केमिकल वाला प्रोडक्ट हमारे स्किन को पूरी तरह से damage कर देती है। आजकल मार्केट में कई ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से बनाए जा रहे हैं। आप मेरे इस चैनल पे भी कई नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के प्रोडक्ट देख सकते हैं और उन्हें इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलता रहे। वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।